हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे आपका सुपर टेट शिक्षक भर्ती 2020-21 के लिए विज्ञान का आपका जो नोट्स है वो यहाँ पर तैयार है और आज का ये थ्योरी का आपका पहला लेक्चर है। लास्ट तक आप बने रहिएगा इस वीडियो के विज्ञान को समझने के लिए पूरी तरीके से। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर इस समय ये काफ़ी कुछ पेजेस हैं इसमें, इस समय आपको यहाँ पर विजिबल नहीं है कि कितने पेज हैं, लेकिन इनके पूरे नोट्स को हमने यहाँ पर कंप्लीट किया हुआ है विज्ञान में। जो आ रहे हैं उनका बहुत बहुत वेलकम है और यहाँ पर हम शुरू करते हैं विज्ञान को समझने का, या आखिर विज्ञान है क्या, आखिर हम डेली लाइफ में विज्ञान को यूज़ में लेकर के आते हैं तो इसका मतलब क्या निकल करके आता है। आपको पता होना चाहिए जब हम विज्ञान की बात करते हैं तो आप वी धन ज्ञान करके उसे बोल देते हो। क्या कहते हो? वी धन ज्ञान, अर्थात किसी विशेष ज्ञान के बारे में, किसी स्पेशल नॉलेज के बारे में आप बात कर रहे होते हो। आप अगर इन जनरल बात करते हो तो आप ये कह देते हो कि किसी भी विषय के सुव्यवस्थित ज्ञान को हम विज्ञान कहते हैं। यहाँ पर जो दोस्तों साइंस शब्द है वो आपका साइंटिया या साइंशिया करके है, उससे लिया गया है और इसका मतलब वास्तविक ज्ञान है। इस साइंटिया का भी मतलब होता है टू नो, यानी जानना। एक एक चीज़ों को समझते चलिए, विज्ञान में ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ आपका यहाँ पर मैं पढ़ाऊंगा। आगे कहते हैं कि प्रकृति में उपस्थित वस्तुओं के क्रमबद्ध अध्ययन से प्राप्त ज्ञान से ज्ञान प्राप्त करने और उस आधार पर वस्तु की प्रकृति व व्यवहार जैसे गुणों का पता लगाना ही विज्ञान होता है। कुछ इस तरीके से भी इन्होंने बताया कि जो भी नेचर में चीज़ें उपस्थित हैं उनका अगर हम एक सीरीज़ में स्टडी कर रहे हैं, एक क्रमबद्ध तरीके से अगर हम उसे, आ, उसका अध्ययन कर रहे हैं, जो भी ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, या फिर उस आधार पर वस्तु की अगर हम नेचर या उसके बिहेवियर की स्टडी कर रहे हैं तो उसे हम साइंस कह देते हैं। कुछ डेफिनेशंस यहाँ पर दी गई हैं, जैसे जे बी कोनांट महोदय हैं, ये कहते हैं कि विज्ञान अंतः संबंधित प्रत्ययों यानी कि इंटर रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स एवं संप्रत्यात्मक योजनाओं की श्रृंखला है। ध्यान दीजिएगा, इन्हें कॉन्सेप्चुअल प्रोजेक्ट की एक सीरीज है जो कि प्रेक्षण और प्रयोग के फलतः विकसित हुई है। यानी कि आप ऑब्जर्वेशन करते हो, आप टेस्ट करते हो, आप एक्सपेरिमेंट्स करते हो एंड फाइनली आपको एक विज्ञान, एक साइंस जो है वो देखने को मिलता है। आप ये भी कहते हो क्रमबद्ध, सुव्यवस्थित और सुसंगठित जो ज्ञान होता है उसे हम विज्ञान या साइंस कह देते हैं। यहाँ पर कार्ल पॉपर क्या बोलते हैं कि विज्ञान निरंतर क्रांतिकारी परिवर्तन की स्थिति है और वैज्ञानिक सिद्धांत तब तक वैज्ञानिक नहीं होते जब तक कि उन्हें आगामी अनुभव और प्रमाण पत्र द्वारा परिवर्तित ना किया जाना निहित नहीं है, जब तक कि वो चीज़ की ना जाए, जब तक वो बात ना की जाए। यहाँ पर काफ़ी सारे जो डेफिनेशंस हैं वो मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं, आप देख पा रहे होंगे। डब्ल्यू सी डैम्पियर क्या बोलते हैं कि जो विज्ञान है वो प्राकृतिक विषय का सुव्यवस्थित ज्ञान है, यानी कि वेल अरेंज्ड नॉलेज है, धारणाओं के मध्य संबंधों का तार्किक अध्ययन है। जो भी कॉन्सेप्ट्स होती हैं उनके मध्य तर्कपूर्ण तरीके से हमें संबंध देखने को मिलता है। जितने ये विषय व्यक्त होते हैं, जितने भी जिनमें ये विषय शामिल हैं, जो भी विषय हैं उनमें तर्कपूर्ण तरीके से रिलेशन आपको देखने को मिलेगा। अगर कुछ ऐसा है तो उसे हम विज्ञान कह देते हैं। आइंस्टाइन का क्या कहना है, हमारी, हमारा ज्ञान अनुभूतियों की अस्त व्यस्त विभिन्नताओं या विभिन्नता को एक तर्कपूर्ण विचार प्रणाली निर्मित करने के प्रयासों को हम विज्ञान कहते हैं। मतलब तार्किक तरीके से, तर्क संगत तरीके से, रीजनेबल तरीके से जहाँ भी आप बात कर रहे हों, आप टेस्ट के बाद, आप प्रेक्षण या प्रयोग के बाद कोई एक निष्कर्ष निकालते हैं, उसे हम साइंस कह देते हैं। उम्मीद आशा है सबसे पहला चैप्टर आपका शिक्षक भर्ती में दिया हुआ है कि दैनिक जीवन में विज्ञान और विधियां, तो उसी को अभी यहाँ पर हमने शुरू किया है। आगे चलते हैं। विज्ञान की कुछ शाखाएं हैं। मुख्य शाखाओं में भौतिक विज्ञान फिजिक्स, जीव विज्ञान बायोलॉजी की बात करते हो, और रसायन विज्ञान में आपका केमिस्ट्री आपको देखने को मिलता है। अन्य प्रकार में कुछ प्राकृतिक विज्ञान है, कुछ सामान्य विज्ञान होता है, कुछ आपके सामाजिक, कुछ भूगर्भ और खगोलीय भी इसमें शामिल हैं। ठीक है जी, जो एस्ट्रोनॉमिकल वाली चीज़ें होती हैं वहाँ की बात कर लेते हैं। विज्ञान की कार्यपद्धति क्या है, एग्जैक्टली जो आपका विज्ञान है वो काम कैसे करता है। सबसे पहले आपसे सवाल कुछ ऐसे ही पूछा जाता है कि विज्ञान के पास कार्य पद्धति में पहला चरण क्या होगा, अंतिम चरण क्या होगा, तो आपको यहीं से सारी, सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। सबसे पहले समस्या होती है, एक प्रॉब्लम होती है हमारे सामने, उस प्रॉब्लम का हम हाइपोथेसिस करते हैं, यानी परिकल्पना करते हैं। परिकल्पना का मतलब ही होता है रीजनेबल तरीके से कोई एक सुझाव दिया जा रहा हो, तर्क संगतपूर्ण, तर्कपूर्ण कोई सुझाव हो, परिकल्पना करना कि एग्जैक्टली रिजल्ट हमारा क्या आने वाला है। फिर है कुछ एक्सपेरिमेंटल स्टेजेस होती हैं, यानी जब आप बात करते हो प्रायोगिक अवस्थाओं को लेकर के, उसके बाद संभावित सही परिकल्पना क्या होगी, आपकी एक करेक्ट हाइपोथेसिस की बात होगी जो एक पॉसिबल करेक्ट हाइपोथेसिस है। फिर एक पॉसिबल रिजल्ट के बारे में हम बात करते हैं, और फिर बात आती है श्रृंखलाबद्ध प्रयोगों का सत्यापन। जितने भी आपके एक्सपेरिमेंट्स हैं उनको हम वेरीफाई करेंगे, उनका हम सत्यापन करेंगे। सत्यापन के बाद एक प्रिंसिपल या फिर एक नियम जो है वो हमें देखने को मिलता है। कोई एक सिद्धांत निकलेगा, सिद्धांत से कोई एक लॉ, एक रूल के बारे में हम बात कर रहे होते हैं। तो ये है विज्ञान की आपकी कार्य पद्धति। कुछ इस तरीके से विज्ञान जो है वो काम करता है किसी भी विषय वस्तु पर या किसी भी आप अगर टॉपिक को लेकर के बात करते हैं तो।
दैनिक जीवन में अगर हम विज्ञान के प्रभाव की बात करें, यानी कि facts of science in daily life, तो विज्ञान और समाज की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले लिखा है जो विज्ञान है मानव जीवन कल्याण का मुख्य अंग है। अगर मानव जीवन के कल्याण का मुख्य अंग है, मानव एक दो तीन चार मानव मिलकर के कहीं ना कहीं परिवार बनाते हैं, वो दो तीन चार परिवार मिलकर के कहीं ना कहीं या दो से या फिर दो या दो से अधिक जो परिवार हैं वो मिलकर के क्या बनाते हैं हमारे, जी हाँ, समाज। तो अगर विज्ञान मानव का अभिन्न अंग है तो समाज का भी अभिन्न अंग होगा। एक अगर विज्ञान से मानव की अगर प्रगति हो रही है, या विज्ञान या फिर आप ये कह लो कि जो साइंस है उसको बेस मान करके अगर मानव विकास कर रहा है, एक मानव का विकास यानी कहीं ना कहीं समाज का विकास जो है वो हो रहा होगा। तो दोस्तों इतनी बातें थी जो फर्स्ट उसमें आपका दिया हुआ था। इसमें कुछ और भी चीज़ें दी हुई होती हैं। जब हम बात करते हुए जैसे कहते हैं कि विज्ञान और अध्ययन स्वस्थ सुखी जीवन यापन करने के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए, नए नए वैज्ञानिक आविष्कारों के लिए जो है प्रेरणा मिल रही होती है, डेफिनेट गोल्स की तरफ हम बढ़ रहे होते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पर बोल सकते हो कि समाज में विज्ञान का पूर्ण प्रभाव हमें कहीं ना कहीं ज़रूर देखने को मिलता है। इतना ही था इंट्रोडक्टरी आपके चैप्टर में जो विज्ञान के बारे में दिया हुआ था। एक और चैप्टर पर हम चलते हैं अपने विज्ञान की तरफ, वो है गति, Motion. क्या है Motion भाई? लिखा है समय के साथ किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन ही गति कहलाती है। इसमें हम गति, दूरी, प्रकाश, बल, दाब, ध्वनि, ऊर्जा, इन सभी के बारे में बात करेंगे। Motion को क्या बोला मैंने कि समय के साथ में, मतलब टाइम के साथ में कोई भी वस्तु अगर चेंज हो रही है, परिवर्तित हो रही है, उसकी गति में परिवर्तन, कुछ भी उसकी स्थिति में परिवर्तन हो रहा है, तो उसे हम गति कह देते हैं। आगे कहते हैं ये कि किसी भी वस्तु का समय के सापेक्ष अपना स्थान छोड़ करके दूसरे स्थान पर चले जाना। एक स्थान पर थी, एक स्थिति में थी, अब वह दूसरी स्थिति में चली गई है, तो आप उसे क्या कह दोगे? अब वह दूसरी स्थिति में चली गई है तो आप उसे कह दोगे कि यह गति करके या Motion करके वहां तक गई है। एग्जाम्पल में गति में चाल आता है आपका, वेग है, विस्थापन है और त्वरण है, क्योंकि स्पीड में वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट एंड एक्सीलरेशन, इन चारों में गति देखने को मिलती है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर गति के उदाहरणों में ये चीज़ें शामिल होती हैं। बात ये आती है कुछ प्रकार के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पर। जैसे मैंने कहा लीनियर Motion क्या है, ठीक है, मैंने कहा रैखिक गति क्या होती है।
लिखा है किसी वस्तु का सीधी या वक्र रेखा में एक समान गति करना, वो एक स्ट्रेट लाइन में या एक कर्व्ड पाथ पर अगर वो चल रही होती है, एक समान गति होती है उसकी अगर, तो हम उसे रैखिक गति कह देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सड़क पर कोई आदमी चल रहा है, वह एक लीनियर Motion में आता है। बंदूक से छोड़ी गई जो गोली है वह भी एक लीनियर Motion में काउंट होती है। ऐसे ही जो दूसरा टाइप है वो है यादृच्छिक गति, जिसे हम रैंडम Motion बोलते हैं। क्या कहते हैं? Random motion. कई बार आपसे सवाल पूछा गया है कि जो चिड़िया की गति होती है, जो आसमान में चिड़िया उड़ रही होती है, जो उसकी गति है वह किस प्रकार की गति में शामिल होगा, तो यादृच्छिक गति कहलाती है वो आपकी। तो इसमें लिखा हुआ है वह गति जो निश्चित गति या पथ या निश्चित दिशा में ना हो, कोई इसका पाथ पहले से प्रीडिफाइंड नहीं होता है, इसकी गति की दिशा नहीं डिसाइडेड होती है पहले से, तो उसे हम यादृच्छिक या फिर रैंडम, जैसे कहते हैं रैंडमली कोई भी चीज़ आ जाए आप, तो वहाँ पर चिड़िया की गति, फुटबॉल के मैदान में जो खिलाड़ी की गति होती है, चिड़िया आसमान में किधर भी उड़ सकती है, जो खिलाड़ी है फुटबॉल के मैदान में वो किधर भी गति कर सकता है फुटबॉल को पैरों से मारने के लिए। ठीक है जी, तो ये यादृच्छिक गति में आपको देखने को मिलेंगे। फिर बात आती है वृत्तीय गति के बारे में, सर्कुलर, सर्कुलर Motion, ये क्या होता है, तो लिख लीजिएगा इसमें, समझ लीजिए इसे कि वृत्ताकार पथ पर चलने की जो स्थिति होती है, जी हाँ, या फिर वृत्ताकार पथ पर चलने की स्थिति या जो वृत्तीय गति है वो क्या है, वृत्ताकार पथ पर एक सेल सर्कुलर पाथ पर कोई भी वस्तु अगर चल रहा है, जैसे पृथ्वी द्वारा सूर्य का परिक्रमण, तो पृथ्वी द्वारा, द्वारा जो सूर्य का परिक्रमण है एक सेल सर्कुलर पाथ में हो रहा होता है, एक वृत्तीय पाथ पर हो रहा होता है, आप उसे वृत्तीय गति में रख देते हो। दोलनी गति की बात कर लेते हैं, ऑसिलेटरी Motion लिखा है। आखिर ये ऑसिलेटरी Motion क्या है? लिखा है जब कोई वस्तु एक निश्चित बिंदु के आगे पीछे या फिर ऊपर नीचे चलती है, कोई निश्चित बिंदु है उसके आगे पीछे चल रही हो या फिर ऊपर नीचे अगर उसकी गति हो रही हो, तो उसे हम दोलनी गति या फिर ऑसिलेटरी Motion कहते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल इन्होंने लिखा है यहाँ पे, इन्होंने बताया है कि जो झूले की गति है वो दोलनी गति में शामिल होगा, पेंडुलम की गति आपका ये दोलनी गति यानी कि ऑसिलेटरी Motion में शामिल होंगे। चलिए, तो बाकी इसका आप एक उदाहरण लिख लीजिए, वृत्तीय गति वाला जो एग्जाम्पल है वो यहाँ से यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ से यहाँ पर बताया हुआ है कि जो रिवोल्यूशन होता है वो कैसे होता है। एक और यहाँ पर गति का प्रकार है जिसे हम पीरियोडिक Motion बोलते हैं। लिखा है यहाँ पे, जब कोई वस्तु अपनी गति को समय के निश्चित अंतरालों पर दोहराती है। जो क्लास में आ रहे हैं उनका बहुत बहुत welcome है। कुछ अच्छा लगे यहाँ पर शुरुआत की है हमने विज्ञान की, तो आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करिएगा।
टेलीग्राम चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी है, उससे भी ज़रूर जुड़ें। जब कोई वस्तु अपनी गति को समय के निश्चित अंतरालों पर दोहराती है, मतलब एक टाइम दिया हुआ है, एक टाइम इंटरवल के बाद वो चीज़ देखने को मिले। जैसे सिंपल पेंडुलम की जो गति होती है, सरल लोलक की गति है, झूला झूलते समय बालक की गति है, ये सारे आपके किसमें किसमें आएंगे? ये है पीरियोडिक Motion में, यानी कि आवर्त गति में आपको देखने को मिलेंगे। ये आवर्त हो गया है, ध्यान रखिएगा, ये आवर्त गति है, ठीक है, ओके। एक और है यहाँ पे घूर्णन गति। क्या है घूर्णन गति? जब कोई वस्तु अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है तो उसकी गति घूर्णन गति कहलाती है। जैसे जो लट्टू की गति है, पंखा है, पंखे को ले लो आप, पृथ्वी का घूमना, घिरने की गति, कुम्हार चौक की गति, ये सारे के सारे आपकी घूर्णन गति में आपको देखने को मिलेंगे। फिर एक लास्ट यहाँ पर जैसे दिया हुआ है वो है आपका प्रक्षेप्य गति, यानी कि प्रोजेक्टाइल Motion क्या होता है। लिखा है जहाँ कण को पृथ्वी की सतह के निकट क्षितिज से किसी कोण पर प्रक्षेपित किया जाता है। मैंने कहा कुछ इस तरीके से यहाँ पर कोई चीज़ थी, उसको हमने ऐसे प्रक्षेपित किया कुछ एंगल बना करके, यहाँ पर थीटा एंगल है तो कुछ डिग्री पर कुछ कोण बना करके अगर हम प्रक्षेपण कर रहे हैं ऐसे में, या उसको हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं, वह हमारे प्रक्षेप्य गति में यानी कि प्रोजेक्टाइल Motion में देखने को मिलेगा। बाकी घूर्णन गति के उदाहरण में कुछ चीज़ें और भी लिख सकते हो आप। जो अभी घूर्णन गति मैंने आपको पढ़ाई है तो इसमें धुरी पर घूमना है, एग्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है कि एक्सिस पर घूमना और क्या-क्या उसमें चीज़ें शामिल हो सकती हैं। तो ये थी बात गति की। अगले चैप्टर में हम पढ़ेंगे डिस्टेंस, आपके दूरी को लेकर के। तो फिलहाल के लिए चलते हैं, लाइक और शेयर तो बनता ही है। शुरुआत मैंने विज्ञान की कर दी है आपकी शिक्षक भर्ती की। जल्द ही मिलते हैं। Thanks for watching.